अगर आप भी किसी का भी अपने पर्सनल आईडी से टिकट बना देते हैं तो आप जो है अपराध कर रहे हैं। दोस्तों, क्या आप भी अपने पर्सनल आईडी से किसी का भी रेलवे टिकट बना दिया करते हैं? तो आपको सावधान होने की जरूरत है, आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। बहुत ही जरूरी खबर है, हर किसी को जानना चाहिए। वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें, क्योंकि जानकारी सभी तक पहुंचना चाहिए। और समझ करके जाना, वीडियो को स्किप ना करना, बहुत ज्यादा जरूरी वीडियो है। आइए दोस्तों, हम लोग समझते हैं। तो एक्चुअली ट्रेनों में ऑनलाइन रिजर्वेशन के लिए यदि आप Indian railway catering and tourism corporation यानी IRCTC की साइट पर अपने पर्सनल आईडी का उपयोग करते हैं तो सावधान बरतनी होगी, वरना दस हजार रुपए का जुर्माना भरने से लेकर तीन साल के लिए जेल तक जाना पड़ सकता है। पर्सनल आईडी से यूजर अपना या फिर अपने रिश्तेदार का ही सिर्फ टिकट बना सकता है। यदि टिकट दोस्त या फिर करीबी या फिर किसी संस्था में काम करने वाले किसी कर्मचारी के लिए अगर आपने बना दिया है तो ये जो है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी आरपीएफ की जांच के दायरे में आ सकता है। ऐसे लोगों की पहचान कर उन पर कार्रवाई करने के लिए आरपीएफ ने जबलपुर, भोपाल समेत देश भर में ऑपरेशन चलाया हुआ है। इसके तहत पर्सनल आईडी से टिकट बनाने वाले लोगों की जांच शुरू हो चुकी है। जबलपुर रेल मंडल में ऐसे नब्बे से ज्यादा लोगों पर जो है मामला दर्ज किया गया है, उनसे पूछताछ भी जारी है, चल रहा है कि एक्चुअली ऐसा क्या है, क्यों है, उसका रीजन है, एक्चुअली क्या है, ये पता कैसे चल रहा है। तो आरपीएफ का निजी सॉफ्टवेयर प्रबल नाम का एक सॉफ्टवेयर होता है, जो कि उन लोगों का निजी सॉफ्टवेयर है, उसकी मदद लेकर आईडी का कमर्शियल प्रयोग करने वालों की पहचान करने में जुटी हुई है। एक्चुअली पर्सनल आईडी पर आप जो है कमर्शियल काम नहीं कर सकते हैं। प्रबल सॉफ्टवेयर IRCTC के सर्वर से जुड़ा हुआ है। यह आसानी से पहचान लेता है कि एक व्यक्ति या अनेक व्यक्ति ने कब और कहां यात्रा किया। सॉफ्टवेयर निजी आईडी से बने टिकट, लोगों के नाम और टिकट के दाम की भी जानकारी देता है। ऐसे व्यक्तियों का नाम आरपीएफ के दिल्ली मुख्यालय या फिर जोनल मुख्यालय में बैठे एक्सपर्ट के पास आ जाया करती है। अब इसका गलत उपयोग क्या है, अगर हम इसको समझने की कोशिश करें तो एक्चुअली IRCTC से टिकट के लिए कमर्शियल उपयोग का जो अधिकार है वो सिर्फ एजेंट को ही है, जो शुल्क देकर के आईडी लेता है। एजेंट कई बार एक साथ कई फर्जी आईडी बनाकर उससे कमर्शियल टिकट बनाने लग जाता है। इसके बदले में वह यात्री से टिकट के तय दाम से दो से ढाई गुना तक वसूली करता है। ऐसे में रेलवे को राजस्व की हानि होती है। आरक्षित टिकट अनधिकृत रूप से खरीदना और बेचना रेलवे के अधिनियम धारा 143 के अंतर्गत अपराध है। सजा के तौर पर दस हजार रुपए का जुर्माना या फिर तीन वर्षों की जेल का जो है प्रावधान है। एक्चुअली अधिकारी क्या कहते हैं, अगर हम उस पर बात करें तो ऑपरेशन उपलब्ध के जरिए IRCTC की पर्सनल आईडी का कमर्शियल उपयोग करने वालों की धरपकड़ बिल्कुल भी शुरू हो चुकी है। जबलपुर रेल मंडल में से ऐसे नब्बे से अधिक लोगों पर जो है मामला दर्ज किया जा चुका है। तो ऐसे भी आप भी सावधान रहें। अगर आप भी किसी का भी अपने पर्सनल आईडी से टिकट बना देते हैं तो आप जो है अपराध कर रहे हैं, ऐसा आपको हरगिज नहीं करना है, ये ध्यान रखना है। अगर आप बनाते भी हैं अपने पर्सनल, अपने परिवार का या फिर अपने रिलेटिव का बना सकते हैं, जिनको प्रूफ कर सकते हैं कि यस ये मेरा रिलेटिव है। इसके अलावा किसी का भी आपको बनाने का अधिकार नहीं दिया गया है। तो दोस्तों, इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताते रहें। इसी प्रकार की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं लेकर के आता हूं इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। मिलता अगले किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।